परिचाए आदित्य, बेटा चश्मा कहां है? मुझे दिखाई नहीं दे रहा है हाँ दादा जी, ये रहा आपका चश्मा हाँ, अब मुझे दिखने लगा है पताओ, कैसे हो बेटा? मैं ठीक हूँ दादा जी, मुझे आपसे कुछ पूछना है जरूर बेटा, पूछो चश्मे की साहता से आप इस पच्ट कैसे देख लेते हैं? बात ये है कि चश्मे में जही माप के लेंस लगे होते हैं जिसकी साहता से हम इस सुन्दर संसार को देख पाते हैं अच्छा, तो इसके बारे में मुझे और विस्तार से बताईए तथा प्रकाशिकी अंत्र में लेंस के बारे में बताऊंगा उतेशि इस पार्ट के अंत्र में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे गोलिये सद्वों से अप वर्तन की व्याक्या करना लेंस बनाने वाले सूत्र का उप्योग करना अपने लेंस सूत्र का उप्योग कर प्रति बिम्ब का इस्थान ग्याक करना प्रिज्म से होकर अपवर्तन की व्याख्या करना प्रिज्म द्वारा प्राकिर्णन की व्याख्या करना मानव नेत्र के कारे की व्याख्या करना सूच्मदर्शी के कारिकी व्याख्या करना दूरबीन के कारिकी व्याख्या करना गोलिये सत्हों तथा लैंस द्वारा अपवर्तन गोलिये सत्हों पर अपवर्तन दिये हुए चुत्र में दो माध्यमों को सत्थक करने वाले एक उत्तल अपवर्थक सत्य को दिखा रहा है मान लिजिए कि अपवर्थक सत्य पर P धुरुव है सत्था C गोलिय केंडर है मानली जीए की विरल सत्था सघन माध्य में अपवर्तनांक क्रमशा N1 सत्था N2 है मानली जीए के वस्तू O उत्तल अपवर्तक सत्य के मुक्य अक्षपर एक प्रकाश बिंदू है सत्य पर बिंदू A से आपदित किरण O A के अपवर्तन के बाद अभी लंब NAC की ओर मुड़ जाती है सत्था AI की दिशा में जाती है दूसरी किरण O B सत्य पर लंबवद आपदित होती है सत्था अपवर्तन के बाद सीधी गुजरती है दोनों अपवर्थित किर्णे बिंदू आई पर मिलती हैं जो बिंब ओ का वास्तविक प्रतिबिंब है बिंब तथा प्रतिबिंब दूरी के पधों में माध्यम के अपवर्थनांक तथा गोलिय सतह की वक्रता त्रिज्या के बीच संबंध इस प्रकार है एन दो बटा बी घटा एन एक बटा यू पराबर एन दो घटा एन एक बटा आर माण लिजी एक पतला लेंच है लेंच के पदार्थ का अपवर्दनांक N2 है तथा ये अपवर्दनांक N1 के माथ्यम में रखा है लेंच का प्रकाश के इंद्र सी है तथा मुक्य अक्ष X-X है लेंच की सतह की वकृता तृच्या R1-R2 है तथा उनके द्रोब P1 तथा P2 है लेंस की मुटाई T है जो बहुत कम है बिंदू O लेंस के मुख्य अक्ष पर वस्तु बिंदू है द्रोब P1 से O की दूरी U है पहले अपवर्टक सतह O का प्रतिबिम्ब I- पर बनता है जो P1 से दूरी V- पर है प्रतिबिम्ब I- दूसरी सतह के लिए आपहासी बस्तु का कारे करता है सतह दूसरी सतह से अपवर्टन के बाद अंतिन प्रतिबिम्ब I- पर बनता है पतले लेंस के लिए अपवर्टनांक का सूत्र है ये सूत्र लेंस बनाने वाला सूत्र कहलाता है ये सूत्र अफ्दल लेंस के लिए भी लागू होता है यदि प्रथम माध्यम वायू है तथा लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांग N हो तो N दो बड़े N एक बराबर N तथा हम निम्न जानते हैं पता लेंस बढ़ाने वाला सूत्र इस प्रकार लिखा जा सकता है ये पतला लेंस सूत्र कहलाता है प्रकाश के बास्तविक स्रोत की ओर के बिंदू को प्रथम फोकल बिंदू जबकि दूसरी बिंदू को तुटिये फोकल बिंदू कहते हैं लेंस के आवर्धन M को प्रति बिम्ब के आकार तथा वस्तु के आकार के अनुपात के रूप में परिभाशित करते हैं M बराबर H टैश बटे H बराबर V बटे U उधारण 6 cm उची एक वस्तु को अफ़त लेंस के सामने 30 cm की दूरी पर रखा जाता है जिसकी फोकस दूरी 15 cm है क्रति बिम्ब के स्थान क्या कीज़े खल दिया है U बराबर 30 cm F बराबर घटा 15 cm अता लेंस सूत्र से एक बटा F बराबर एक बटा V घटा एक बटा U जो की प्राप्त होता है एक बटा V बराबर एक बटा F जमा एक बटा U से बराबर एक बटा घटा पंधा जमा एक बटा घटा तीस बराबर घटा एक बटा पंधा घटा एक बटा तीस बराबर घटा तीन बटा तीस अधवा भी बराबर घटा तीस बटा तीन बराबर घटा दस सेंटिमीटर अर्थाद प्रतिर विंब वस्तु की और लेंस से दस सेंटिमीटर की दूरी पर बनेगा लेंस की एक्षमता किसी लैंस की क्षमता की माप किरन को मुख अक्ष की और मोडने की इसकी क्षमता से की जाती है लैंस L2 की फूकस दूरी लैंस L1 से कम है अथा लैंस L2 किरनो को L1 से ज़्याता मोडता है इस प्रकार लेंस की L2 ख्षमता, लेंस L1 की ख्षमता से अधिक है पस्टता P 1 बटा F के अनुक्रम अनुपात में है अंतराश्टिय पद्धती में फोकस दूरी की एकाई मीटर है तथा लेंस की ख्षमता डाई आप्टर में है अता P 1 बटा F के परापर है इस पस्टता एक मीटर फोकस दूरी वाले किसी लेंस की ख्षमता एक डाई आप्टर है इस संपर्थ में रखे पतले लेंसों का संयोजन मान लिजिए दो पतले उत्तर लेंस L1 तथा L2 को एक दूसरे के संपर्थ में इस प्रकार रखा गया है कि उनके अक्षित समान है लेंसों की फोकस दूरियां F1 तथा F2 है तथा लेंस के दोनों तरफ माध्यम समान है प्रथम लेंस L1 से यू दूरी पर एक बस्तू को इस्थित है लेंस L1 कि रुनों को आई डैश की और मूरती है अर्थाद I- प्रथम लेंस L1 द्वारा बनाया गया प्रतिबिम्ब है यदि लेंस L1 से प्रतिबिम्ब I की दूरी V है तो लेंस L1 के लिए एक बटा V- घड़ा एक बटा U बराबर एक बटा F1 इसे समी करन एक नाम दीजिए लेंस L2 के लिए एक बटा V घड़ा एक बटा V डैश बराबर एक बटा F2 इसे समी करन तो नाम दीजिए समी करन एक तथा दू को जोड़िए इसका मान एक बटा V घड़ा एक बटा U बराबर एक बटा F होगा जहां एक बटा F बराबर एक बटा F1 जमा एक बटा F2 यदि F1, F2, F3 इत्यादी फोकस दूरियों के कई पतले लेंज एक दूसरे के संपर्क में रखे हैं तो इस से योजन की प्रभावी फोकस दूरी इस प्रकार होगी एक बटा F बराबर एक बटा F1 जमा एक बटा F2 जमा एक बटा F3 इत्यादी शमुदा के पदों में इस इस प्रकार भी लिखा जा सकता है P बराबर P1 जमा P2 जमा P3 इत्यादी स्योजन का कुल आवर्थन M लेंसों के अलग-अलग आवर्थनों M1, M2, M3 इत्यादी के गुडन फल के बराबर होंगे M बराबर M1 गुडन, M2 गुडन, M3 इत्यादी प्रिज्म से होकर अप वर्थन प्रिज्म तीन उर्थवाधर समतल से गिरे समांगी एवं पारदर्शी माथ्यम है इनकी दो फलकें प्राया पोलिश की हुई होती है जो अपवर्थित फलकें कहलाती है तथा उनके बीच का कौन, प्रिज्म कौन अथवा, अपवर्थनांक कौन कहलाता है तीसरा फलक जो आधार कहलाता है प्राया नीचे होता है जहां से प्रकाश का संचरण नहीं होता है चलिए किसी कांच प्रिज्म एबी-सी से होकर एक वर्णक प्रकाश की रण पी-क्यू के बत पर विचार करते हैं एबी-फलक पर जब किरण कांच में आपतन कोन i से प्रवेश करती है तो ये q-पर अभवर्थन कोन r1 से अभिलंब की ओर मुड़ जाती है तथा फलक ए-सी से r पर टकराती है फलक ए-सी पर आपतन कोन r2 है तथा किरण हवी लंब से R पर कौन E बनाते हुए वायू में निकलती है निर्गत किरण RS तथा आपदित किरण PQ की दिशा में अंतर को विचलन कौन डेल्टा कहते है विचलन कौन डेल्टा कमान क्या हग किया जा सकता है डेल्टा बराबर I जमा E भटा A इसी दिये हुए प्रिज्म के लिए A अचर है विचलन कौन डेल्टा आपदित कौन पर निर्भर करता है जब आपदन कौन बहुत छोटी कौन से बढ़ता है विचलन कौन फहले खटता है जो नियूनतम हो जाता है सथा बात में बढ़ता है नियुनितम विचलन आई पराबर E के लिए R1 पराबर R2 राब्त होता है डेल्टा नियुनितम पराबर 2I घड़ा A रिस्म के पदार्थ का अपवर्थना एन बराबर साइन ए जमाख डेल्टा न्यूर्टम बटे दू बढ़ा दू को साइन ए बटे दू से विभाजित करने पर राप्त होता है प्रिज्म द्वारा परिक्षेपा श्वेद प्रकाश का संघटक रंगों में विभाटन परिक्षेपन कहलाता है रंगों के घटक करम में इस प्रकार प्राप्त होते हैं बैगनी, नीला, आस्मानी, हरा, फीला, नारंगी और लाल बैंगनी प्रकाश के विच्रान कौन अधिक्तम तथा लाल प्रकाश के निवनतम होते हैं आता जब श्वेद प्रकाश प्रिज्म में प्रवेश करता है तो भिन रंगों की किरणे भिन दिशाओं में अपवर्तित होती हैं तथा इसलिए भिन भिने दिशाओं से आती हुई ततीत होती हैं। च्वेद प्रकाश के परिक्षेपन पर न्यूटन के क्लासिक प्रयोग। सर आईसेक न्यूटन द्वारा किया गया प्रयोग। उन्होंने दूसरे प्रिज्मू P2 को एक अन्य प्रिज्मू P1 के सामने उल्टा करके इस प्रकार रखा कि पहले प्रिज्मू P1 से निर्गत किरन प्रिज्मू P2 पर पड़े तो प्रिज्मू P2 से निर्गत किरन प्रिज्मू P2 पर पड़े तो प्रिज्मू P2 से निर्गत कि में उपस्थित जल की बूंदों द्वारा प्रकाश के परिक्षेपन का एक उधारन है। ये घटना जल की गोलिये बूंदों द्वारा अपवर्तन तथा आंतरिक परवर्तन के संयोक्त प्रभाव के कारण होती है। रात्मेक इंद्रधनुश जब सूर्य का प्रकाश जल की बूंदों पर पड़ता है तो भिन भिन किरणे भिन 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 विचलन कोन बनाती है। जब किसी किरण का दो अपवर्तन तथा एक आंतरिक परवर्तन होता है तो प्रात्मेक इंद्रधनुश बनता है। लाल किरण की तीवर्ता अधिकतम 42 दिक्री तथा जामनी किरण की तीवर्ता 40 दिक्री होती है। दूइतिय इंद्रधनुश जब सूर्य का प्रकाश वर्षा की बूंदों पर इस प्रकार परता है कि दो अपवर्तन तथा दो आंतरिक परवर्तन हों तो प्रात्मेक इंद्रधनुश के साथ दूइतिय इंद्रधनुश भी प्राप्त होता है। दूतिये इंद्र धनुष में जयमनी रंग का पिछलन लाल रंग की अपेक्षा अधिक होता है। प्रकाश का प्रकीर्णन जब साधारन प्रकाश अत्यधिक छोटी वायू कणों धूल तथा धूम्र कणों इत्यादी वाले वायू मंदल से गुजरता है। तो ये अपने पत से प्रकाश तरंग तथा लक्ष कड़ों के वैद्युतिक शित्र सधिश की पारसपरिक्पृया के कारण विचलित हो जाता है। ये खटना प्रकीर्णन कहलाती है तथा विचलित प्रकाश को प्रकीर्णित प्रकाश कहते हैं। प्राकीडन का रेलेनियम सूक्ष्म कणों यानी प्रकाश के तरंदेर्थ की विमाउं से प्रकीडनित प्रकाश की तीव्रता प्रकाश के तरंदेर्थ के जतुर्थ खात के विर्थ ग्रमनुपाती होती है अर्थात हमें अधिकांश समय आकाश नीला क्यों दिखाई देता है सूरे का प्रकाश प्रित्वी के बायुमंडल में पहुंचता है तथा बायू तथा धूल कड़ों द्वारा सभी दिशाओं में प्रकिर्णित हो जाता है नीले प्रकाश प्रित्वी के बायुमंडल में छोटे अड़ों द्वारा सभी दिशाओं में प्राकिर्णित होता है नीले रंग के प्रकाश में आने रंगों की अपेक्षा अधिक प्राकिर्णन होता है क्योंकि इसकी तरहं देर्थ छोटी होती है जो कम दूरी तै करती है यही करण है कि हमें अधिकाश समय आकाश नीला दिखाई देता है सूरियोदय तथा सूरियास्त के समय हमें सूरे रखताब क्यों दिखाई पड़ता है जब सूरे आकाश में नीजे होता है तो इसके प्रकाश को हम लोगों तक पहुंचने के लिए अधिक तम वाय मंडल से होकर गुजलना पड़ता है यहां तक की नीले प्रकाश का अधिकांज भाग प्राकिर्णित हो जाता है सिर्फ लाल रंगों का प्रकाशी सीधे हमारी आँखों तक पहुंच पाता है प्रकाश की अंद्र नेत्र हमारी आँख उत्तल लेंस की भाती कारे करती है जो पेशियों द्वारा इस्थिर होती है यह लेंस नेत्र लेंस कहलाता है किसी प्रकाशवान वस्तु से आती हुई किरने जब आँख के लेंस पर पड़ती है तो अपवर्टन के बाद ये रेटिना पर फोकस होती है इस प्रकार रेटिना पर वस्तु का वास्तविक छोटा तथा उल्टा प्रतिबिम्ब बनता है अमारा मस्तिश्क इस प्रतिबिम्ब को सीधा मैसूस करता है नेतर की समंजन शमता पेशियों के लचीलेपन के कारण नेतर का लैंस अपनी फोकस दूरी को बदल सकता है जिसे कि हम पास वद दूर की वस्तु को देख पाते हैं आंग ये एक शमता समंजन शमता कहलाती है आंग द्वारा किसी वस्तु को इस पश्टता देख सकने की अधिक्तम दूरी अनन्थ है जब वस्तु अनन्थ या बहुत दूर पर होती है तो इनसे निकलने वाली समांतर किरणे नेतर लैंस से अपवर्तन के बाद रेटीना पर फोकसित होती है तथा वस्तु इस पश्ट दिखती है इस अवस्ता में पेशियों में कोई तराव नहीं होता है पर्थात नेतर विराम की अवस्ता में होती है तथा नेतर लैंस की फोकस दूरी अधिक्तम होती है जब वस्तु नेतर लैंस के पास होती है पेशियां लेंस की अपवर्टक सतों की वकृता को बढ़ाने या घटाने के लिए सिक उड़ती है इसलिए लेंस की फोकस दूरी घट जाती है तो था रेटिना पर एक सपस्ट प्तिबेंब बनता है इस प्रकार नेत्र पास तथा दूर की वस्तूओं को इसपस्ट देख पाती है नेत्र जिस नियुनतम दूरी पर की वस्तू को पेशियों पर अधिक्तम दाप डाल कर देख पाती है वो इस पश्ट दर्शन की अल्पतम दूरी अथवा नेत्र का निकडविंदू कहलाता है। सामाने नेत्र के लिए ये दूरी पच्ची सेंटिमीटर है, तथा अधिकतम दूरी अनन्थ है। प्रकाशि की अंद्र नेत्र पुतली पुतली का कारे नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मातरा को नियंत्रित करना है। जब प्रकाश अधिक होता है, तो पुतली सौभावता सिकुड़ जाती है। तथा जब प्रकाश मंद होता है, तो पुतली अपने आप विस्तारित हो जाती है। ये प्रक्रिया अनुकूलन कहलाती है। द्रिष्टी की संवेदन शीलिता, जब नेत्र किसी वस्तु को देखते हैं, तो नेत्र के सामने से वस्तु को अचानक हटा लेने के बाद, रेटिना पर बन रहा वस्तु का पतिबिम्ब अचानक बैब नहीं हो पाता है। ये अनुभव लगभग दस्वें सेकंड की लगु अबधी तक भी होता रहता है। इसे द्रिष्टी की संवेदन शीलिता कहते हैं। वो इस्थान जहां पर द्रिग तंत्रिका नेत्र में प्रवेश करता है। प्रकाश की प्रती असंवेदन शील होता है। तथा ये काल अथवा कहलाता है। नेत्र तोश्र निकट द्रिष्टी अथवा मौयोपिया। मौयोपिया नेत्र का ऐसा दूश है जिसमें व्यक्ति केवल पास की वस्तु को देख पाता है। इन तो दूर की वस्तु को इस बस्टता नहीं देख पाता है। इस दूश का कारण है। नेत्र लेंस की फोकस दूरी का कम होना। नेत्र की गुलाई का पहलना। उप्चार इसे दूर करने के लिए उप्युक्तिव फोकस दूरी का अफ्दल लेंस प्रयोग किया जाता है दूर द्रिश्टी अथवा आईपर मैट्रोपिया आईपर मैट्रोपिया नेद्र का ऐसा दूर्श है जिसमें व्यक्ति केवल दूर की वस्तूं को देख पाता है इंदू पास की वस्तूं को इस पच्टता नहीं देख पाता है इस दोश का कारण है नेद्र लेंस की फोकस्दूरी का बढ़ता नेद्र की गोलाई का सिकुड़ना उपचार इस दोश को दूर करने के लिए उचित फोकस्दूरी के उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है नेद्र दोश प्रेस बायूपिया बढ़ती उमर में नेद्र लेंस की फोकस्दूरी को पदलने की अपनी शमताखो देती है इसके परिणाम सरूप नेद्र का निकट बिंदू दूर विस्थापित हो जाता है तथा दूर का बिंदू अधिक पास आ जाता है जिससे की नेद्र पास की वस्थू तथा दूर की वस्थू को नहीं देख पाते हैं नेद्र का ये दोश प्रेस बायूपिया कहलाता है इस दोश को दूई फोकल लेंस के प्रयोग द्वारा दूर किया जाता है एस्टिकमेटिस्म नेत्र का ये दोश जिसमें समानदूरी की शेटिज तथा ओडवधर वस्तुएं रेटिना पर फोकस नहीं हो पाते हैं एस्टिकमेटिस्म कहलाती है एस्टिकमेटिस्म दोश का उपचार सिलिंड्री या बेलनाकार लेंस के प्रयोग द्वारा होता है सूक्ष्म दर्शी सूक्ष्म दर्शी निकट की बहुत सूक्ष्म वस्तु को देखने का एक प्राक्रम है किसी सरल सूक्ष्म दर्शी में छोटे फोकस दोरी का एक उत्तर लेंस होता है सरल सूक्ष्म दर्शी का सिध्धान्त है यदि किसी वस्तु को लेंस तथा इसके मुख्य फोकस के बीच रखा जाए तो लेंस द्वारा निर्मित प्रतिबिम्ब सीधा तथा आवर्दित होता है किसी सूक्ष्म दर्शी की आवर्धन क्षमता M बराबर D गुणा एक पटा F घटा एक पटा V जब अंतिम प्रतिबिम्ब दर्शन की अल्पतम दूरी पर होता है अर्थात B बराबर D तो M बराबर एक जमा डी पटा F जब अंतिम प्रतिबिम्ब अनन्द पर निर्मित होता है तो V बराबर अनन्द M बराबर D गुणा एक पटा F एक बटा अनंद पराबर डी बटा एफ संयोक्त सूक्षमिदर्शी इसमें लंबी बेलना कार नली होती है जिसके एक सिरे पर छोटे चिदर वाले तथा छोटे फोकस दूरी वाले एक उत्तर लैंस होते हैं ये अभी द्रिशक लैंस ओग कहलाता है नली के दूसरी और दूसरे समान अक्षिय तथा चौड़ी नली लगी होती है जिसमें इसके बाहिछोर पर उत्तर लैंस ही होता है ये लैंस नेदर की और होता है जो नेतरिका कहलाता है नेत्रिका की फुकस्दूरी तथा द्वारक अभी द्रश्यक की दुल्ला में बड़ा होता है नेत्रिका के आगे कुछ दूरी तक तार लपेटा होता है संपुन नली, शिकंजे तथा पीनियन वेवस्था की साहता से आगे पीछे गती कर सकता है संयूक्त सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता M बराबर घटा V, शूने बटा, U, शूने गुणा, D, बटा, F, E, जमा, D, बटा, V, E यहां चिन्न पूर्वत रखा गया है खगोलिय अपवर्थक दूर्वीन में एक अभी द्रशक लैंस तथा एक नेत्रिका होती है यद्यपी दूनों यंत्रों में अंतर ये होता है कि दूर्वीन के अभी द्रशक की बड़ी फोकस्तूरी तथा बढ़ा द्वारक होता है दूर इस्थेत वस्तु से प्रकाश अभी द्रशक में प्रवेश करता है तथा इसका वास्तविक प्रतिबिम्ब नली के अंदर बनता है नेत्रिका जिसका प्रयोग एक सरल आवर्धक के रूपने होता है अंतिम प्रतिबिम्ब को उल्टा करके दिखाता है जब अंतिम प्रतिबिम्ब अनंद पर बनता है अभी द्रशक लेंज दूर से आती हुई वस्तु की समानतर किरणों को प्राप्त करता है इस प्रकार एक प्रतिबिम्ब आई मुख्य फोकस F0 पर बनता है क्योंकि अंतिम प्रतिबिम्ब अनंद पर है आता आई को नेतरक के मुख्य फोकस F1 पर होना अवशक है इस प्रकार FE तथा F0 ने समान इस्थल पर हैं समान समंजन में इसी दूरबीन की आवर्धन क्षमता प्रतिबिम्ब द्वारा नेतर पर निर्मित कों तथा सीधे वस्तू द्वारा बनाए गए कों के अनुपात में होती है जबकि बिम्ब तथा प्रतिबिम्ब दोनों ही अनं पर होते हैं कोण ये आवर्धन M बराबर घटा F0 ने बटा FE होता है जहां F0 ने वस्तू की फोकस्तूरी है एवं FE नेतरक की फोकस्तूरी है क्या आप चांते है न्यूटर ने प्रदेशित किया कि कोई प्रिस्म श्वेद प्रकाश को रंगों के पट्टियों यानि इस्प एक्ट्रम में विक्टित कर सकता है अबल आकाशिय दूर्वीन की साहता से सबसे दूर की गैलेक्सी का पता लगाया गया है आईए हमने जो कुस्ती का है उसे संख्षेप में दोहराएं माध्यम के अपवर्टनांग के पदों में वस्तू तथा तति बिम्ब की दूरी तथा वक्र कोलिये सतह की वक्रता त्रिज्या के बीच सबंध है लेंस निर्बान के सूत्र ये हैं पत्रा लेंस सूत्र है लेंस की आवर्धन M, M बराबर V बटा यू लेंस की क्षमता P बराबर 1 बटे F मेटर में डायॉप्टर D क्षमता P1, P2, P3 इत्यादी वाले फत्रे लेंस की सन्योजन क्षमता है P बराबर P1 जमा P2 जमा P3 जमा इत्यादी प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्थनांक N बराबर साइन A जमा डेल्टा निवनतम बटा दो को साइन A बटा दो से भाग देने पर राप्त होता है जहां A प्रिज्म का कून तथा डेल्टा M निवनतम विचलन है श्वेत प्रकाष का संधटक वर्णों में विपाटन परिक्षेपन कहलाता है सूक्ष्म कणो प्रकाष के तरण देट की विमाउं से प्रकिनित प्रकाष की तीवरता प्रकाष के तरं देट के जतुर्थ घात के विट्क्रम अनुपादी होती है अर्थात आई एक बटा लेंडा की घाद चार के अनुक्रम अनुपादी होती है मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, रेस्पायोपिया तथा एस्टिकमेटिज्म आग के दिश्टी दोश है सूक्ष्म दर्शी की आवर्धन क्षमता M बराबर D गुणा एक बटा F गुणा एक बटा B सन्यूक्त सूक्ष्म दर्शी की आवर्धन क्षमता M बराबर घटा B शूने बटा U शूने कुणा D बटा F E जमा D बटा V E दूरपिया का कूण ये आवर्धन है M बराबर घटा F-09 बठा F-E जहां F-09 विम्मी की फोकस दूरी है तथा F-E नेत्रक की फोकस दूरी है